CBSE Board से Affiliated जो स्कूल हैं जो Candidate उनमें Teacher लगना चाहते हैं उनमें Eligible होना चाहते हैं उनके लिए हर हालत में उनको Seat Act पास करना होगा तो December 2021 में जो Test होना है उसकी Online Application Form की Registration शुरू हो गई है इस वीडियो में उस Registration से Related जो Basic Concepts हैं उनको समझेंगे जो नए Candidate हैं उनको ये समझना ज्यादा ज़रूरी है Online Submission जो है Last Date उसको Note कर लेना चाहिए एक बात ये साफ है कि इतनी जल्दी आपको Form Fill करने में नहीं करनी चाहिए टाइम अभी बहुत है उसका कारण ये है कि कुछ Decision लेने के लिए आपके पास टाइम चाहिए दूसरा जो आगे भी फिर मैं बताऊंगा पहले भी एक मैंने वीडियो निकाला था Alert for Private School Teachers National Education Policy ने ये साफ लिखा है कि Pre-Primary Teachers से लेके 10 प्लस 2 तक जिनको आप PGT टीचर बोलते हैं स्कूल में पढ़ाने वाले हर टीचर को TET टीचर Eligibility Test पास करना होगा लेकिन इस एक्जाम में सिर्फ Seated First से Fifth तक और Sixth से Eighth Class तक Upper Primary तक की Eligibility के लिए ये टेस्ट लिया जा रहा है इसकी Last Date है Fees की Submission की है लेकिन आपके लिए ये डेट अभी जरूरी है दूसरा है कि Date एक्जाम कब होना है उसमें काफी टाइम अभी पड़ा है December 16 से लेकल 13 जनवरी 2022 के बीच में एक्जाम होगा ये इतनी लंबी डेट क्यों है क्योंकि इस बार Offline एक्जाम नहीं होगा Online एक्जाम होगा ये बात भी याद रखनी है कि जब Online एक्जाम होता है टेस्ट होता है तो उसकी Quality में थोड़ा Different थोड़ी Improvement होती है इसका मतलब है कि आपके लिए Difficulty, आपके लिए मेहनत और आपके लिए थोड़ा टाइम ज्यादा आपको निकालना पड़ेगा सीट एट की तैयारी के लिए ये Basic Information है इसकी बात हम कर चुके हैं रेपीट नहीं करेंगे Date of Exam की भी बात है, कब अपने Enter होना है, Admit Card होना है अभी आपको इसकी जरूरत नहीं है हाँ, Fees आपकी कितनी होगी दो कैटेगरी में Fees बताई गई है एक तो पहले ये समझ लीजिए कि आप Paper 1 सिर्फ फिल करना चाहते हैं जब Paper 2 Paper 1 किन के लिए है? जो स्टूडेंट फर्स्ट से फिफ्थ क्लास को टीच करने के लिए टीचर लगना चाहते हैं जिन को हम Primary टीचर, जहां Lower Primary टीचर बोल देते हैं और दो नमबर कौन सा है? कि आप सिख्थ क्लास से लेकर एर्थ क्लास तक के टीचर बनना चाहते हैं इसको हमा Upper Primary भी बोल देते हैं इसको Elementary भी बोलते हैं और इसको Middle भी बोल देते हैं यह information इसलिए दे रहा हूँ कि आप इस वीडियो को जब देखोगे तो साथ साथ में आपकी तयारी एक तरह से शुरू हो गई है क्योंकि इन टर्म्स की आपको Clarity चाहिए जो आपके Seated से Slabes से Related है तो अगर तो आप इस क्रास के लिए Eligible होना चाहते हो टीचर के लिए तो आप Paper 1 सिर्फ फिल करोगे अगर आप सिर्फ 6th से 8 तक के लिए Eligible होना चाहते हो तो Paper 2 फिल करोगे इन में से कोई एक आपने Paper अगर फिल करना है तो आपकी Fees थोड़ी कम है 1000 रुपीज अगर आपकी Category कौन कौन सी है General Category OBC NCL mean Non Creamy Layer ये वर्ड भी आपकी P TET C TET में जहां State TET जहां Center TET में बार बार आता है General और OBC के लिए 1000 हो गए एक Paper फिल करने के लिए अगर आप ये दोनों Paper फिल करना चाहते हों Both Paper 1 and 2 तो आपके 200 रुपे प्लस हो और हो जाएंगे अगर आपकी Category SC, ST, Differently Able Person हो आप तो आपकी Half हो जाएगी Five, One Paper के लिए और अगर आपने दोनों Paper फिल करने हैं तो 600 आपकी Fees हो जाएगी ये Fees है इसके इलावा आपको GST साथ में Pay करना होगा जो भी Applicable होगा जब आप Bank में Online Pay करोगे Next है कि Online जो Date है एक्जाम की उसकी दो Shifts होगी एक तो साथे नौ से शुरू होकर 12 बजे दुपहर तक ये लिखा है Computer Based Test CBT ये टर्म भी आपको Question में आ सकती है ओके ये धाई गेंटे का है शाम की Shift भी धाई गेंटे की जो है धाई बजे से लेके 5 बजे तक तो आपका किस Shift में नंबर आता है ये आपको बाद में पता चलेगा Next है कि जो Structure है इसका Content का ये बात भी हो चुकी है इसको आगे चलते हैं Brief में आप इसकी Nature समझ लीजिए कि इस Paper में होना क्या-क्या है Mode इसका Online ये बात हो चुकी है Negative Marking नहीं है अगर आप कोई Question गलत करते हो तो उसके Minus Marks नहीं होगे इसलिए इस बात को ध्यान में रखते हुए आपकी तयारी होगी Type of Question MCQ Multiple Choice Type of Question 4 Option होगे 4 Option है Best उसमें से कौन सा Answer है वो ढूंडना है अगर आप Best ढूंड लेते हो तो आपको Score मिलते हैं अगर नहीं डूंड पाते हैं तो आपका कोई Score काटा नहीं जाएगा अच्छा Level of Question यह Important है अभी मैं बात करता हूँ इसके यह रहता है Pass Marks General Category के लिए 90 60% जैसे की कहा गया है तो जो Reserve Category है उसके 82 Time डाई केंटे का हो चुका है Total Marks 150 आगे बात होगी डिटेल में कैसे डिवीजन है सलेबस में यह बात important है कि Level of Question Bloom यहां क्यों लिखा है आगे जाके बिए बताऊंगा कि सलेबस में कोई चेंज नहीं है लेकिन National Education Policy ने जो Direction दी है हर Education Level में Quality को Improve करने के लिए उनमें एक सुजेशन यह है Direction यह है कि Tech की Questions की Quality को Improve किया जाए ऐसे ही National Testing Agency को UGC Net वगेरा बाकी एक्जाम जो है उनको भी Improve करने के लिए कहा है तो Improve क्या करना है आज तक जो Test हुए हैं आपके उसमें यह Lower Order यह याद रखना है यह Lower Order Lower Order Thinking Skills है और यह है Higher Order Higher Order Thinking Skills Okay Hots भी इसको बोलते हैं यह बार-बार आता है Term Use होती है यह आपको एक्जाम में भी इसमें आ सकती है अच्छा सबसे ज्यादा यह जो Lowest Level है Remembering जिसमें Factual Knowledge को आप Memorize कर लेते हो वो सबसे ज्यादा Question आते थे For example 97% 98% है ना 96% Question ही आते हैं और बाकी थोड़े Question Understanding Level के होते हैं थोड़े Relative Taxonomy है आपके Question इस से Shift होके यहां तक और यहां तक पहुंचने चाहिए यह Example है Exact नहीं है यह मैं बात बता दूँ For example अब Higher Order यह Higher Order में Application है For example उसके 10 Question 10% Sorry Question और Understanding के मान लीजिए 30% Question और Memory के 60% Question तो यह इनकी तयारी के लिए आपको Conceptual Understanding चाहिए जो मैं अगले वीडियो इस पर T.E.T. की C.T. की कोचिंग के लिए दूँगा उसमें इन पर मेरा ज्यादा जोर होगा क्योंकि यह मैं खुद भी चाहता था कि Conceptual Understanding होनी चाहिए वीडियो बहुत हो सकता है कम आये लेकिन होगी Exercise के साथ और आपके Concept की Understanding Comprehensive होगी और In-depth में होगी अच्छा यह Change के लिए आपके लिए Challenge बढ़ गया है क्योंकि आपके Marks आपने इतने ही लेने हैं लेकिन Difficulty Level इससे आपका बढ़ जाएगा दूसरी बात ये भी है कि अब जो National Policy ने Suggest किया है कि जॉब में Recruitment के दोरान TET के Score को Weightage दी जाए It means जिस Person ने ज्यादा Marks For example एक ने 120 लिए हैं एक ने 110 लिए हैं एक 90 पर पास हुआ है तो जॉब मिलने की संभावना उसको ज्यादा है जिसने सब ज्यादा Marks लिए हैं तो आप 90 को Criteria लेके अब मत चलें आप ये सोचिए कि मैंने Maximum Marks लेने हैं मैं इसके बेस पर ही जॉब लूँगा तो इसके लिए आपको अभी से तैयारी शुरू करनी होगी जो मैं जल्द ही शुरू कर रहा हूँ ओके आप syllabus को थोड़ा समझ ले और मैं कैसे किस-किस की तैयारी पक्का करवाऊंगा वो बताने लगा हूँ और fundamentals हाथ-साथ में और उनकी application और understanding पर जोर दूँगा यह रहा है ओके पहला पिक पर CDP का Child Development and Pedagogy Pedagogy को मैंने यह क्यों कर रखा है क्योंकि Pedagogy में जो fundamentals theories है principles है laws है of teaching and learning अगर वो आप learn कर लोगे तो यह 30 की मैं तैयारी करवाऊंगा अच्छा अगर वो learn कर लोगे Pedagogy के आप तो आप वही principles को जो language first आपने fill करी है उसमें 15 question Pedagogy के होंगे दूसरी language में 15 question Pedagogy के होंगे Mathematics में आपके 60 में से 30 question Pedagogy के होंगे और Social Science में 30 questions Pedagogy के होंगे तो यही principles जो होंगे Vygosky की theory होगी प्याजे की होगी कोरल बलगी होगी behaviorism होगा constructivism constructivism new education policy में national करी करों framework जो बन रहा है अभी उसमें 100% होगा Social constructivism top पर होगा यह बात पक्की है क्योंकि worldwide यह theory approve हो चुकी है इनके फाइदे जो top पर education system जिनका है जैसे New Zealand है Japan है Finland है इनोंने in social constructivism की philosophy और psychology के principles को apply किया है अगर आप इन paper में first paper में in theories और principles को जो मैं आगे जाके teach करूँगा उनको समझ लेते हो तो देखिए आपके कितने questions all होते हैं first तो यह 30 का पूरा करवाऊंगा उनके साथ ही इतकी exercise इनकी exercise इनकी exercise 50-50% आपके सारे paper जो है पार जो है इसके हो जाएंगे तो आपका 150 का यह है तो मेरी ख्याल में इसमें आपका काफी cover हो जाएगा जो content की है तयारी वो मैं कोई commitment नहीं करता हाँ यह वाली मेरी मेरा शौक है कि मैं करवाऊं next अगर आपको कोई भी doubt हो comment box में जरूर लिखें आप share करें यह video जिसने भी p.t. sorry c.t. की तयारी करनी है कोई आपने और question है वो comment box में लिखें अगर और information क्या है आपकी के main question जो आपके हाँ हिंदी और English में जैसे child development and pedagogy का था वो आपको सिर्फ fake language में नहीं होगा दोनों language में same question पूछा जाएगा तो वो आप policy को जो national policy है जहां हमारी language policy है उसको मद्द नज़र रखते हुए ये paper ऐसे आएगा इसके इलावा आपका कोई भी question हो ये information में रिखल में हाँ pass की बात हो चुकी है हाँ ओके तो next video साथ में ही आएगा आपने form fill करना है आप language को choose करोगे language को choose वैसे ही हम कर लेते हैं जो fill अभी कर भी रहे हैं form please वो वीडियो भी देख लेना कैसे language को choose करना है इन दोनों language में difference है वो देख लेना यहाँ इस वीडियो को खतम करता हूँ next video आप साथ में देख लेना thank you